हेलो फ्रेंज वेलकम टू मैं चानल मैं हूँ आपकी दोस्त प्रीती सो जैसा कि आपको पता है क्रिस्मस सीजन है हम शॉपिंग भी करिया है और हम लाइट शो भी देखकर आ गया है अब हमें जाने 24 को किसी के यहां पर घर पर और क्रिस्मस यहां पर बहुत बड़ा ख्योहार है नीजेंड में उस इस टाइम और यहां पर मेंद पेस्टीवल क्रिस्मस ही है जो आज हम बनाएंगे फोटो फ्रेम नहीं बनाएंगे यह फोटो फ्रेम रेडिमेट है हम इसे करेंगे डेकुरेट थोड़ा सा हम हैंडमेट टेच देंगे इसको तो यह कभी भी बना सकते हो तिवाली पर गिफ्ट कर सकते हो जैसा कि मैं Christmas पे gift करूंगी, आप Christmas पे gift कर सकते हो, anniversary पे gift कर सकते हो, इसमें आपका खुद का personal touch है, तो यह उसको थोड़ा और special बना देता है, आप जिसको भी दोगे, उसको बहुत अच्छा लगता है कि आपने खुद बनाया, और यह बहुत quickly बन जाता है, ऐसा नहीं लगता कि इसमें बहुत time लगेगा, so हम quickly check करते हमें इसके लिए क्या-क्या सामान, so ऐसे paper के यह rows है, यह market से ही आते हैं, मैंने खुद नहीं बनाया है, वो हम ले लेंगे, और हम उसे detangle करेंगे, तो something like this ऐसा निकल के आएगा, detangle करने के बाद, so यह जो अलग सी, आप bendy देख रह काट देंगे, और काट के यह, ऐसा सा बन जाएगा, इतना छोटा, without stamp, हमें यह use करना है, so हमें चाहिए यह flask, so हमें चाहिए फिर यह ऐसे छोड़े flask, जो कि हमने इसमें से बना दिये हैं, और हमें क्या चाहिए, next हमें चाहिए कोई साभी frame, और सबसे important चीज, glue gun, so glue gun का काम है, वैसे तो यह बच्चे भी बना सकते हैं, पर यह hot होता है, इसका surface यहां से, so अगर कोई बच्चे बना रहे हैं, तो उसके parents उनके साथ ज़रूर बैठे, because वो अपने आपको hurt ना गर ले, so glue gun चाहिए, तो सिर्फ तीनी चीज चाहिए हमे So, बहुत ही, बहुत ही easy craft है, आपको कुछ नहीं करना, आपको जो फूल का back है, उस पे बस बहुत चोटा सा amount hot glue का डालना है, but मैं आपको फिर कहूंगी, अपनी उंगलियां संभाल के, because hot glue होती है, तो वो बहुत तेज लगती है, तो अगर कोई बच्चा यह craft कर रहे है, त और आपका frame की, उस पे depend करता है कि कितना चोड़ा frame है, like मेरा frame बहुत पतला था, तो मेरा single line से ही काम चल गया, पर अगर आपका थोड़ा सा चोड़ा है frame, so आप दो line बना सकते हैं, वो ज्यादा सुंदर लगेगा, because एक line से आपका पूरा frame ढगेगा नहीं, अगर वो थोड सा बड़ा है, चोड़ा है frame, so आपको कुछ नहीं करना, आपको line से उसको paste करते जाना है, और इसमें आप कोई से भी color का full ले सकते हो, जैसे मैंने orange लिया है, तो ज़रूरी नहीं आपको same color रखना है, आप different रख सकते हो, अगर आप अपने husband के लिए, या किसी family member के लिए बन करके भी लगा सकते हो, मुझे किसी और को gift देना था, तो मुझे idea नहीं है, कि वो क्या photograph उसमें लगाएंगे, इसलिए मैंने अपने according full चुने थे, पर मैंने सारांश के लिए भी एक बनाया हुए, तब मैंने उसमे photograph के according full लगाया था, उस color का, कि वो match करे photograph से, और ज्यादा सुंदर लगता है वो, तो अब मैं बात करूँ paper rose की, ये घर में भी बहुत easily बन जाते हैं, मैंने वो भी try किया हुए, पर इस ताइम मेरे ये handmade वाले नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत जादा लगते हैं, तो वो बहुत time consuming था, और में को बहुत जल्दी, quickly किसी को gift देना था एकदम से random land बना था मेरा Christmas पे उनके घर जाने का, तो आप बाजार से भी ला सकते हो, बहुत easy craft है, सामने वाले को बहुत अच्छा लगता है, कि आपने handmade कुछ उनको दिया है, और ये इतना, इतना, इतना easy craft है, trust me, 5 minute भी नहीं लगते हैं, इसको बनाने में, बहुत ही easy है, super fast एकदम, like, बिल्कुल भी अगर आपको एकदम से भी कोई plan बना है, तो भी आप ये दे सकते हो, आपको करना कुछ भी नहीं है, बस एक photo frame लेकर आना है, और ये full लेकर आने है, and then just paste करने है, और बहुत सुन्दर लगता है, देने वाले को भी, और बनाने वाले को भी अच्छा लगता है, और आप इसमे एक और चीज़ कर सकते हो, आपको फ्रेम का भी अगर color change करना है, तो आपको ये वीडियो और ये photo frame दोनों पसंद आए होंगे, और अगर आपको पसंद आए हैं, तो प्लीज लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आपने अभी तक मैंन किये तो प्लीज जाएए सबस्क्राइब कीजिए, थैंक यू